बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी टीचर साइमा नाज़। आज मैं थर्ड ईयर के चैप्टर नंबर वन का टॉपिक लाई हूं, Collection of Data. Student, data क्या है? सबसे पहले तो हम क्लियर करें ना कि Data किसको कहते हैं। तो हम कहते हैं कि information of raw facts and figure. हमारे पास कौन सी information? Information of raw facts and figure is called data. तो ये इसकी डेफिनेशन भी है। Data हमारे पास क्या होता है? Information of raw facts and figure is called data. अब Collection of Data के हम इसमें मेथड भी पढ़ेंगे, मगर सबसे पहले हम आ, इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लेते हैं या इंट्रोडक्शन लेते हैं। तो हमारे पास होता है कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिकल पार्ट है वो क्या होता है? Data. अब हम क्या कह रहे होते हैं कि जब भी हम किसी चीज़ में इंटरेस्टेड हैं, जिसको हमने अपनी पॉपुलेशन कहा है और हमने उसके लिए Data कलेक्ट करना है, तो हमारा जो फर्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो क्या होता है? Collection of Data है, Collection of Data. तो ये हमारे पास स्टैटिस्टिकल, स्टैटिस्टिकल वर्क है जो कि Collection of Data बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसे पार्ट कहते हैं हम स्टैटिस्टिक का। तो हम कहते हैं कि statistical data are collected either by complete enumerations of the whole field called census, which in many cases, uh, would be too costly and too time consuming. It perhaps requires large number of enumerators and supervisory staff, or to partial, um, enumerators associated with the sample, which saves much time and money. अब हम क्या कहते हैं कि जो हमारे पास Collection of Data है, जब हमने उसे कलेक्ट करना है, अगर तो हमारे पास एरिया जो है, अगर हमारे पास एरिया जो है वो टू मच वास्ट है, बहुत ज़्यादा वसी है, बहुत बड़ा है, जो हमारी पॉपुलेशन है उस एरिया की, जो जिस चीज़ में हम इंटरेस्टेड हैं, मैंने आपको पॉपुलेशन का पहले भी बता दिया था कि द पार्ट ऑफ पॉपुलेशन क्या होती है कि जिस चीज़ में हम इंटरेस्टेड होते हैं उसको हम क्या कहते होते हैं, पॉपुलेशन कहते हैं। कि जिस चीज़ में हम इंटरेस्टेड हैं, जिस फिगर में, जिस चीज़ को हमने मालूम करना है, उसको हम अपनी पॉपुलेशन कहते हैं। अगर तो एरिया बहुत बड़ा है तो पॉपुलेशन और के लिए हमने जो Data कलेक्ट करना है वो हमारे लिए क्या हो सकता है, वो टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। वो टाइम कंज्यूमिंग कि बहुत ज़्यादा टाइम लेगा, फिर आ, हमारे पास लॉस्ट ऑफ मनी हो सकता है, ठीक है, कि मनी बहुत ज़्यादा खर्च होगी और टाइम बहुत ज़्यादा खर्च होगा। फिर इससे क्या होता है कि अगर एरिया बहुत ज़्यादा बड़ा है तो हम एफिशिएंट, जो एफिशिएंट और ट्रू रिज़ल्ट होता है, जो कि ट्रू रिज़ल्ट के करीब हो, वो हमें हासिल नहीं हो सकता। तो Collection of Data के लिए अगर हम कहें कि अगर हमारे पास एरिया जो है वो बहुत ज़्यादा वास्ट है बहुत बड़ा है, वसी है, तो उसके लिए हम सैम्पल्स, जो हमने एक मेथड पढ़ा था कि the part of the population, हम कुछ सैम्पल सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके ज़रिए हम क्या करते हैं कि अपना जो रिज़ल्ट है उसको ऑब्टेन करने की कोशिश करते हैं। तो वो हमारे पास क्या हो जाता है, टाइम भी सेव हो जाता है, मनी भी सेव हो जाती है और जो रिज़ल्ट होता है वो भी एफिशिएंट हो जाता है। वो क्या हो जाता है, इसमें जो हमारे पास रिज़ल्ट आएगा वो भी हमारे पास क्या होगा, एफिशिएंट होगा। तो ये जो सैंपल है Collection of Data के इसके लिए कहते हैं। बट, uh, अगर हम देखा जाए तो जो Data है उसको हम क्लासिफाइड कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास हम Data की हमने बत-, पढ़ा है कि जो Data है वो collection of raw facts and figures होते हैं। एरिया अगर टू मच वास्ट है तो हमारे पास टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है, लॉस्ट ऑफ मनी हो जाता है, एफिशिएंट नहीं होता क्योंकि एरिया बहुत बड़ा होता है और उसको, अ, जो, अ, कलेक्ट करने के लिए हमें एक स्टाफ की ज़रूरत होती है, जो सुपरवाइज़र्स की ज़रूरत होती है, हमें इंफॉर्मेशन टू मच इंफॉर्मेशन चाहिए हो जाती है, जो क्योंकि ये, ये कलेक्ट ही, अम, ह्यूमंस कर रहे हैं तो इसमें मिस्टेक्स के चांस तो होते हैं। सैम्पल्स का तरीका इस वजह से हम कहते हैं कि सैम्पल्स होते ही इस वजह से हैं कि जब हमारे पास पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा होती है, लार्ज पॉपुलेशन होती है, तो हम सैम्पल्स का मेथड सेलेक्ट करते हैं। उसके ज़रिए क्या होता है कि हम अपने, अ, जो, अम, टाइम, टाइम भी सेव कर लेते हैं, मनी भी सेव हो जाती है और जो हमारे ह्यूमंस जो उस पर रिसर्च कर रहे होते हैं, रिसर्चर जो है वो इजीली उन सब, अ, सैम्पल्स को, अ, डीपली, अम, स्टडी कर सकते हैं। तो ये हमारे पास जो मेथड है वो ज़्यादा एफिशिएंट होता है। बट अब बात आ जाती है कि Data को क्लासिफाइड हमने करना है या डिवाइड करना है। तो हमारे पास जब Data डिवाइड होता है तो वो टू, अ, टू, दो तरह का होता है। एक तो हम कहते हैं primary data होता है, इसके बारे में भी हम ब्रीफली एक्सप्लेन करेंगे, और एक हम कहते हैं सेकेंडरी Data होता है। अब इन दोनों के बारे में भी मैं डिफरेंस बताती हूँ, सेकेंडरी और, अम, primary data के बारे में। Primary data हम कहते हैं कि when, uh, st-, um, data have not gone any, uh, any other statistical treatment. इसकी डेफिनेशन भी ये है, have, have not gone any statistical treatment, statistical treatment. इन दोनों में डिफरेंस डीपली आपको एक्सप्लेन करती हूँ, बट ये सम डेफिनेशन है, ये इसकी प्राइमरी की डेफिनेशन है। अब सेकेंडरी की कहते हैं कि have undergone statistical treatment at least one, तो हमारे पास अब डिफरेंस क्या है primary data की? अगर आप डेफिनेशन भी कह सकते हो कि हम कहते हैं कि primary data किसको कहते हैं, have not gone any statistical treatment. हमारे पास स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट क्या होता है, क्योंकि स्टैटिस्टिक्स हमने क्या कहता है, the process drawing, analyzing, representing and obtain result about data is called the statistic. अब जो primary data होता है उसमें को हम कहते हैं कि वो इनमें से किसी चीज़ में से नहीं गुजरा होता है, उस पर कोई स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट अप्लाई ही नहीं की जाती कि have not undergone, have not undergone any statistical treatment. तो इसमें हमारे पास क्या है, वो किसी भी स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट से नहीं गुजरा होता है, हाँ रॉ Data होता है, जैसे आपने कलेक्ट की है, अभी आपने ना उसको एनालाइज किया है, ना ऑब्जर्व किया है, ना उस पर कोई फार्मूला अप्लाई किया है, ना उसका रिजल्ट निकाला है, ना उसको इन्फ्रेंशियल और डिस्क्रिप्शन स्टैटिस्टिकल में डिवाइड की है, तो वो हमारे पास क्या होता है, primary data होता है। जब हम बात करते हैं सेकेंडरी Data के, तो उसकी डेफिनेशन भी हमने यही बताई है कि have undergone any statistical treatment at least once, have undergone any statistical treatment at least once, कि जो at least one time statistical treatment से गुजर के जो हमारे पास Data आता है उसको हम क्या कहते हैं, सेकेंडरी Data कहते हैं। मैं आपको दोबारा बता रही हूँ कि जो Data है, data are classified into two sources है। फर्स्ट आप कहते हो primary data है, देन सेकंड आप कह रहे हो सेकेंडरी Data है। तो data that have been originally collected and have not gone undergone any sort of statistical treatment are called the primary data, while the data that have undergone any sort of treatment by statistical method at least one, that is called the secondary data. अब मैं आपको बताती हूँ कि जब हम research करते हैं तो उसमें हमारे पास सम इम्पॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं। जब हम research कर रहे हैं किसी चीज़ के बारे में, स्टूडेंट ये तो आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारे पास जो Collection of Data है, तो Data हमारे पास क्या होता है, information of raw facts and figure है कि हमारे पास कोई भी फैक्ट्स एंड फिगर हम ले रहे हैं, इंफॉर्मेशन हासिल कर रहे हैं, वो हमारे पास Data है। फिर मैंने ये भी बताया था कि वास्ट अगर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा लार्ज है, एरिया बहुत ज़्यादा बड़ा है, उसके लिए हमने क्या करना है, कौन सा मेथड अप्लाई करना है। फिर जो Data डिवाइड हो रहा है वो दो हम, में क्लासिफाइड हो जाता है, डिवाइड हो जाता है। एक primary data होता है, एक सेकेंडरी Data होता है। Primary data जो है वो have undergone, have not undergone any statistical treatment, वो किसी भी स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट में से नहीं गुजरा होता। और जो सेकेंडरी Data होता है वो किसी न किसी ट्रीटमेंट में से, स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट में से एटलीस्ट वंस टाइम गुजर जाए तो उसको हम क्या कहते हैं, हमारा सेकेंडरी Data होता है। अब मैं आपको कुछ बताती हूँ कि जब हम survey करते हैं तो उसके लिए हमें कुछ इम्पॉर्टेंट स्टेप्स की ज़रूरत होती है। जब आप एक survey कर रहे हो, research कर रहे हो, आप, आप कह सकते हो कि survey research है, ये हमारे पास क्या है, survey research है तो उसमें आपको किन स्टेप्स की ज़रूरत पड़ती है, आपने इम्पोर्टेंट स्टेप्स को फॉलो करना होता है। स्टूडेंट पहले तो आपको क्या पता होना चाहिए to define the objective of the survey. पहले हमें क्या पता होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव ऑफ सर्वे। इसका मतलब क्या है कि आप जो सर्वे कर रहे हो उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, मकसद क्या है, आप किस लिए, अम, सर्वे करना चाह रहे हो। फॉर एग्जांपल अगर मैंने कहा है कि मैंने कॉलेज ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं वो मेरी पॉपुलेशन है और मैं उस पर एक survey research कर रही हूँ कि जो मेल और फीमेल हैं उन दोनों का पार्टिसिपेंट कितना है इन स्टडी, या पेरेंट्स का कितना पार्टिसिपेशन है या कोऑपरेशन है विद टीचर्स एंड स्टूडेंट। तो मेरा जो ऑब्जेक्टिव ऑफ सर्वे होगा वो मेरे पास क्या होगा कि मैंने मेल और फीमेल्स जो स्टूडेंट्स हैं, कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, उन पे सर्वे करना है कि वो किस तरीके से उनके पेरेंट्स उनके साथ कोऑपरेट कर रहे हैं या वो खुद कैसे पढ़ रहे हैं, या फीमेल ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रही हैं या मेल ज़्यादा बेटर हैं, उनकी एक्टिविटीज़ क्या हैं। तो ये मेरा ऑब्जेक्टिव ऑफ द सर्वे होगा। तो कोई भी अगर आप सर्वे कर रहे हो तो उसका फर्स्ट स्टेप जो होता है वो क्या होता है, objective of the survey. Then हम सेकंड कहते हैं कि आपका वेरिएबल क्या है, आप वेरिएबल किस चीज़ को ले रहे हो, ठीक है। एंड आप कहते हो पॉपुलेशन ऑफ इंटरेस्ट क्या है, पॉपुलेशन ऑफ इंटरेस्ट। अब जो आप, अ, जि-, जिस, अ, जो पॉपुलेशन ले रहे हो, ठीक है, वो कौन सी पॉपुलेशन है। जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दी कि मैं कॉलेज के स्टूडेंट्स ले रही हूँ, मेल एंड फीमेल, तो जो मेरी पॉपुलेशन ऑफ इंटरेस्ट है वो मेरे पास क्या है, कॉलेज ऑफ स्टूडेंट्स है। तो ये हमारे पास survey research का सेकंड स्टेप है। फर्स्ट क्या था, ऑब्जेक्टिव हम अब, हमें पता होना चाहिए। सेकंड हम कहते हैं कि पॉपुलेशन ऑफ इंटरेस्ट हमें ईजिली पता होना चाहिए। देन थर्ड जो हमारे पास स्टेप होता है, हम कहते हैं कि to define the data collection and data measuring scheme. अब data collection, to define data collection, data collection and measuring, measuring scheme. अब आपने क्या करना है स्टूडेंट कि जो Data कलेक्ट कर रहे हो, ठीक है, आपने अपने Data के बारे में ऑब्जर्व करना है। मैंने Data के बारे में अभी आपको बताया है कि information of raw facts and figure, ठीक है, और Data को मैंने टू, अ, डिवाइड भी किया है, एक primary data था, एक सेकेंडरी Data था। Primary data वो होते हैं that have not gone any sort of statistical treatment, और सेकेंडरी Data होता है have, uh, have undergone any sort of statistical treatment at least one. तो हमारे पास to define the data collection, हमने Data collection को डिफाइन करना होता है और उस स्कीम्स को, मेजरिंग स्कीम्स हमने डिसाइड करनी होती है कि जो हम पॉपुलेशन ले रहे हैं उसको मेजर कैसे करेंगे, उसको डिफाइन कैसे करेंगे। फिर हमारे पास जो फोर एंड लास्ट स्टेप होता है उसको हम क्या कहते हैं कि to determine the appropriate descriptive and inferential data analysis technique. तो हमने फिर क्या करना होता है, descriptive, Descriptive and inferential, inferential statistical scheme. फिर हमने क्या बताना होता है कि डिस्क्रिप्टिव या inferential स्टैटिस्टिकल अगर हम, अ, टेक्निक्स या स्कीम, आप टेक्निक्स का वर्ड यूज़ करो तो ज़्यादा बेहतर है कि स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स हमने यूज़ करनी होती हैं इसके बारे में। अब हमारे पास क्या होता है, मैंने आपको इससे पिछले टॉपिक्स में बता चुकी हूँ डीपली कि descriptive statistics क्या होता है और inferential statistics. अब इन दो टेक्निक्स पे से ये आपके Data पे, अ, डिपेंड करता है कि आप क्या चीज़ एक्सप्लेन, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव जो, अ, स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स होती है वो होती ही है कि हम Data को समराइज़ कर रहे होते हैं, उसको एक्सप्लेन कर रहे होते हैं और ब्रीफली, अ, डिस्क्राइब्ड कर रहे होते हैं, तो वो हमारे पास क्या होता है, descriptive स्टैटिस्टिकल है। वो हम बाय ग्राफिकली करते हैं, डायाग्राम्स के ज़रिए करते हैं या फार्मूलाज अप्लाई के, अप्लाई करके करते हैं। जो inferential statistics होते हैं उसमें हम क्या कहते हैं, टेस्ट ऑफ हाइपोथेसिस करते हैं कि हम अपने पिछले क्राइटेरिया पे अपने जो नेक्स्ट परफॉर्मेंस है उसको, अ, उसको जो है एक्सप्लेन करते हैं। तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, descriptive and inferential statistical techniques जो है हमारा फोर स्टेप्स आ जाता है। अब ये अगेन बता रही हूँ कि जो survey research होता है उसमें हमने फोर ऑब्जेक्टिव्स को अपने सामने रखना होता है। फर्स्ट हम क्या कहते हैं कि एक तो हमें ऑब्जेक्टिव ऑफ सर्वे पता हो, हमें पर्पस ऑफ सर्वे पता हो कि हमने उस, अ, हमारा पर्पस क्या है, एम क्या है, हम क्यों ये सर्वे कर रहे हैं। सेकंड, हमें वेरिएबल और पॉपुलेशन ऑफ इंटरेस्ट जो है हमारी वो क्लियर होनी चाहिए। थर्ड हमारे पास स्टेप क्या था कि हमें Data collection पता होना चाहिए एंड मेजरिंग स्कीम कि हमने उसे कैसे मेजर करना है, उसको कैसे एनालाइज करना है, प्रेजेंट करना है। थर्ड पे कि वो descriptive and inferential techniques पे से हम देखते हैं कि हमारे Data पे कौन सी टेक्निक्स जो है वो ज़्यादा सूटेबल है। ये, अ, आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। आप, अ, मेरे, अ, च-, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं Naz Academy को, और इंशाल्लाह मैं आपके लिए और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस, अ, लाऊंगी। इंशाल्लाह जो हमारे पास कल टॉपिक होगा वो होगा collection of primary data, जिस पे survey research में आपको डीपली एक्सप्लेन करूँगी विद एग्जांपल। अ, इंशाल्लाह उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी।